हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Investing with Hardeep में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो और एक नए अपडेट में। अगर आपने चैनल पे पहली बार विजिट की है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिए, ताकि जितनी भी वीडियोज अपलोड हों आप लोगों तक नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले पहुंच जाए, क्योंकि आप लोगों का एक सब्सक्राइब जो है मुझे बहुत मोटिवेट करता है ताकि मैं अपने कंटेंट को और ज़्यादा इंप्रूव करूं। और अब बात कर लेते हैं IRFC की। तो IRFC में कल के दिन आप लोगों को देखने को मिला है 1.61% की तेजी, और मेन बात आती है कि मंडे के दिन यहाँ पे IRFC के अंदर क्या कुछ देखने को मिल सकता है। तो लास्ट क्लोजिंग में जहां चौंतीस रुपये पचहत्तर पैसे पे स्टॉक ने अपनी क्लोजिंग दी है, एक परसेंट डेढ़ परसेंट के आसपास की तेजी के साथ में, वहीं पांच दिन के रिटर्न्स देखेंगे तो आप 8.26% के रिटर्न जो है IRFC ने ऑलरेडी इन्वेस्टर्स को बना के दिए। एक महीने के अंदर साढ़े छब्बीस परसेंट के रिटर्न है, छह महीने के अंदर साढ़े चालीस परसेंट, और अगर एक साल की बात करूं तो साठ परसेंट के रिटर्न है। मैक्सिमम रिटर्न कोई ज्यादा नहीं है, सिर्फ फोर्टी परसेंट के ही रिटर्न जो है IRFC ने अभी तक इन्वेस्टर्स को अपने मैक्सिमम रिटर्न्स में बना के दिए हैं। अब IRCTC जो है उसकी ये तीन सब्सिडरीज हैं, IRFC जो है, RVNL जो है और साथ में इरकॉन इंटरनेशनल जो है। तो इन तीनों के अंदर सबसे ज्यादा जो तेजी है वो है RVNL के अंदर है। और RVNL के अंदर तेजी की वजह है कि लगातार कॉन्ट्रैक्ट पे कॉन्ट्रैक्ट मिलने, वो सबसे मेन रीजन है, यानी कि कमाई का जरिया जो है वो आ रहा है, यानी कि कमाई यहाँ पे आ रही है। और जब अंदरूनी खबर बाहर आती है, मार्केट में आती है, तो बहुत सारे इन्वेस्टर्स जो हैं ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्ट करने लग जाते हैं, और वही चीज इस टाइम जो है RVNL के अंदर हो रही है। लेकिन IRFC के ऊपर मेन प्रॉब्लम है कि उसके ऊपर ऑलमोस्ट three lakh eighty five thousand crore का जो है यहाँ पे कर्जा बाकी है। अब इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है पैंतालीस हजार करोड़ का, और यहाँ पे इसके जो एसेट्स हैं वो है चार लाख इकसठ हजार करोड़ के, और इन एसेट्स के बेसिस पे जो है कंपनी को तीन लाख पिचासी हजार करोड़ का कर्जा दिया गया है। अब यहाँ पे बात आती है कि आफ्टर मार्केट ऑर्डर्स की अगर मैं बात करूं तो वो कितने कुछ देखने को मिल रहे हैं। आफ्टर मार्केट ऑर्डर अगर देखेंगे आप तो आफ्टर मार्केट ऑर्डर में देखिए आप ऑलमोस्ट जो है दो लाख चौरानवे हजार अट्ठाईस शेयर्स जो हैं वो बाइंग क्वांटिटी में है, और अगर बात करूं मैं सेलिंग प्रेशर की तो बत्तीस लाख नवासी हजार एक सौ चौरानवे शेयर्स जो हैं वो सेलिंग ऑर्डर में देखने को मिल रहे हैं। सेलिंग प्रेशर काफी ज्यादा है और इसी वजह से मंडे के दिन जो है हमें स्टॉक में थोड़ी सी नेगेटिविटी भी देखने को मिल सकती है मार्केट ओपनिंग के टाइम पे। अगर लास्ट क्लोजिंग सेशन का वॉल्यूम देखेंगे आप तो बहुत ही कमाल का वॉल्यूम जो है लास्ट क्लोजिंग सेशन में हमें देखने को मिला, बीस करोड़ चौहत्तर लाख तिरासी हजार पांच सौ तैंतीस शेयर का, ऑलमोस्ट ट्वेंटी वन सी आर का जो वॉल्यूम रहा ओवरऑल वो कल के दिन में हमें IRFC के अंदर देखने को मिल चुका है। अब यहाँ पे टेक्निकल चार्ट से इस चीज को समझने की कोशिश करते हैं। ऑलमोस्ट देखिए अपने यहाँ पे इस लेवल के आसपास है ये स्टॉक, ये स्टॉक का रेजिस्टेंस है। यहाँ पे पहले भी एक बार, दो बार, और ये this is the third time कि स्टॉक दोबारा से उसी रेंज में आया हो। और अगर यहाँ पे ये स्टॉक इस रेंज को ब्रेक करता है, क्वार्टर फोर की अर्निंग्स हालांकि अभी आई नहीं है, और इस रेंज को अगर ब्रेक करता है तो स्टॉक में जो है हमें काफी पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिल सकता है, शॉर्ट टर्म के अंदर भी और लॉन्ग टर्म के अंदर भी। हालांकि अगर आप बात करें कि वॉल्यूम की तो देखिए 23 करोड़, 31 करोड़, 29 करोड़, 11 करोड़, काफी हैवी वॉल्यूम जो है हमें IRFC के अंदर देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ में कम्युनिटी सेंटिमेंट्स देखेंगे तो आप 100% बाई की तरफ यहाँ पे रिकमेंडेशन जो है कम्युनिटी सेंटिमेंट्स की तरफ से हमें IRFC के अंदर देखने को मिल जाती है।
इंट्राडे लार्ज डील्स की अगर बात करें, आईआरएफसी की इंट्राडे जो लार्ज डील्स कल के दिन में हमें घटती हुई देखने को मिली, तो उसमें देखिए आप जो है उससे पहले ही आज के दिन में देखिए 5 तारीख थी कल के दिन में, अब 6 तारीख का भी डाटा आ चुका है। और यहाँ पे देखिए 6 तारीख को भी ऑलरेडी यहाँ पे आफ्टर मार्केट ऑर्डर्स में ये देखिए कितनी सारी क्वांटिटी यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रही है। ये देखिए छः पाँच को, छः पाँच को, छः पाँच को कितनी बल्क में यहाँ पे क्वांटिटीज आप लोगों को देखने को मिल रही हैं। और साथ ही साथ में अगर बात करूँ मैं यहाँ पे अच्छी खासी जो 5 तारीख को हुई इंट्राडे जो लार्ज डील्स हुई, उसके बाद भी यहाँ पे 6 तारीख को यानी कि आज के दिन पे भी अच्छी खासी इंट्राडे डील्स यहाँ पे आफ्टर मार्केट ऑर्डर में हमें देखने को मिल रही है, यानी कि एमओ ऑर्डर्स के अंदर देखने को मिल रही है। तो यहाँ से एक पॉजिटिविटी जो है जरूर बन सकती है, लेकिन रेजिस्टेंस अगर ब्रेक हुआ, बाइंग अच्छी खासी प्रेशर में है, लेकिन अगर यहाँ पे जो है अच्छी खासी बाइंग के साथ में लेवल जो है वो ब्रेक हुआ तो काफी पॉजिटिव मोमेंटम जो है हमें आईआरएफसी के अंदर बनता हुआ देखने को मिल सकता है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर देखें आप लास्ट क्वार्टर का, तो ऑलमोस्ट 23,417 करोड़ के आसपास का ऑपरेटिंग प्रॉफिट कंपनी ने जनरेट करके दिखाया था ईयरली बेसिस पे अगर बात करें तो। और साथ ही साथ में अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न अपडेट देखें तो यहाँ पे ऑलमोस्ट 86.36% जो है प्रमोटर के पास है, एफआई ने स्टेक इंक्रीज किया है, म्यूचुअल फंड्स ने डिक्रीज किया है और पब्लिक ने अपना स्टेक जो है आईआरएफसी के अंदर क्वार्टर फोर के अंदर इंक्रीज कर लिया है। और अगर आप बैंक निफ्टी निफ्टी के अंदर जो है ट्रेडिंग करते हैं, ट्रेडिंग को सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग से डेली का 2 से 3 हज़ार का प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मेरे फ्री टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, जिसपे डेली मैं 1 से 2 डेमो कॉल देता हूं और इस 1 से 2 डेमो कॉल से आप डेली का 2 से 3 हज़ार का प्रॉफिट कमा सकते हैं विद 15 के इन्वेस्टमेंट के साथ में, यानी कि 15,000 की इन्वेस्टमेंट करके आप डेली का 2 से 3 हज़ार का प्रॉफिट कमा सकते हैं और सीखने का भी मौका मिलेगा। परफॉर्मेंस चेक करनी है तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके परफॉर्मेंस भी चेक कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।